भारत के दो पड़ोसियों चाइना और Pakistan को एक डबल झटका लगा है। नेपाल में क्या सत्ता बदल रही है, एक बड़ा खेल हो गया है नेपाल में। तो वहीं दूसरी तरफ तालिबान ने भारत को लेकर क्या कहा है, वो भी तब जब Pakistan तालिबान पर हमला करने वाला है। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS News Network के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। नेपाल में ना एक बड़ा गेम चल रहा है और इसी का नतीजा है कि ये देखने को मिल रहा है बार-बार चाइना का कोई न कोई बड़ा अधिकारी यहाँ पहुंच रहा है और हाई लेवल की मीटिंग भी हो रही है, हाई लेवल की विजिट भी हो रही है। स्क्रीन पर वियोन की एक रिपोर्ट देख सकते हैं। लेकिन एक सच नहीं बदल रहा है और वो सच ये कहा जा रहा है कि नेपाल की कई सारी जमीनें जब्त हो गई हैं चाइना के द्वारा और अभी भी ये जो बातचीत हो रही है इस बातचीत के बाद हल भी नहीं निकल पा रहा है। हालांकि नेपाल की छोड़िए, बहुतों की जमीन इन्होंने जब्त करी है और कोई भी हल निकाल नहीं पाए हैं, चाहे वो भारत का अक्साई चीन वाला ही हिस्सा क्यों ना हो या फिर मंगोलिया का हिस्सा ही क्यों ना हो। तो एक बार जो इनके कब्जे में चला जाता है उस जमीन को वापस लेना बहुत मुश्किल हो जाता है। पर चाइना यहाँ पर किसी भी हाल में नेपाल में अपने बढ़ते हुए कदम को नहीं रोकना चाहता है। इसलिए हाल में चाइना ने नेपाल के अंदर एक और नई डिप्लोमेसी चली और ये डिप्लोमेसी थी टूरिज्म की डिप्लोमेसी। मतलब हम आपके देश में ज़्यादा से ज़्यादा पर्यटक भेजेंगे, आपको आर्थिक फायदा होगा, इसलिए आप हमारे पक्ष में बने रहिए। और इसके लिए चाइना ने अनाउंस किया कि 2025 जो होगा वो विजिट नेपाल ईयर के नाम से जाना जाएगा। यहाँ पर 2025 में हम ज़्यादा से ज़्यादा पर्यटकों को नेपाल भेजेंगे। हालांकि 2023 की बात करें तो 2023 में करीब 60,878 चाइनीज टूरिस्ट नेपाल पहुंचे थे। और इंडियन टूरिस्ट की बात करें तो इंडियन टूरिस्ट हमेशा हाई नंबर्स रहता है 3,19,906। और अभी पहले पाँच महीने में ही भारत की तरफ से 1,48,861 भारतीय पर्यटक यहाँ पहुंच चुके हैं। इसका मतलब ये है कि यहाँ इस मामले में फिलहाल तो नेपाल भारत के तरफ ही दिख रहा है। और दूसरी बात, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं। कहने को कहा जाता है कि नहीं जी, नेपाल और चाइना के बीच में शायद चीजें ठीक है, पर यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि दशकों से बहुत सारी समस्याएं हैं जो अभी भी उलझी हुई है। और जहाँ तक बात है नेपाल की राजनीति, तो जब से राजतंत्र खत्म हुआ है, लोकतंत्र आया है। लोकतंत्र सच मानिए तो नेपाल में स्थिर नहीं रहा है। अभी आपने हाल ही में देखा होगा नेपाल के अंदर कई सारी नेपाल के अंदर कई सारी ऐसी गतिविधियां हो रही हैं जिसमें एक बार फिर से नेपाल में राजतंत्र को वापस करने की बात हो रही है कि नहीं जी, हमें लोकतंत्र पसंद नहीं आया है, वापस से राजतंत्र कर दो। राजतंत्र के लिए प्रदर्शन भी होने शुरू हो गए हैं और इसके पीछे कारण क्या है? कारण है राजनीतिक अस्थिरता। अब एक बार फिर से देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर सत्ता में परिवर्तन होने वाला है और ये जो परिवर्तन है, इस परिवर्तन में क्या चाइना को एक बड़ा झटका लगने लगा है? नेपाल में प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड और उनकी पार्टी की सरकार पर खतरा मंडरा रहा है। शनिवार को नेपाली कांग्रेस और नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी एकीकृत मार्क्सवादी लेनिनवादी के नेताओं के बीच बंद कमरे में बैठक हुई है। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। माना जा रहा है कि संसद की दो सबसे बड़ी पार्टियां प्रचंड को हटाकर सत्ता में बारी बारी से सरकार बना सकती है। मतलब छह महीने हमारा प्रधानमंत्री, छह महीने तुम्हारा प्रधानमंत्री। अब ये सवाल थोड़ा सा दिमाग घुमाने वाला है, इसलिए क्योंकि हाल ही में तो प्रचंड और ओली बने थे मिलकर सरकार बनाकर, अभी भी सरकार बनाकर रखा हुआ है, फिर क्या हो रहा है? प्रचंड ने इसी साल मार्च की शुरुआत में शेर बहादुर देउबा की नेपाली कांग्रेस से गठबंधन तोड़कर ओली से हाथ मिलाया। अब ओली गठबंधन तोड़कर शेर बहादुर देउबा से हाथ मिला रहे हैं। तो यहाँ पर एक चीज देखने को मिल रही है जिसमें ये देखने को मिल रहा है कि चीजें अस्थिर नहीं है। देउबा और ओली के बीच बैठक यूएमएल प्रमुख ओली के सरकार द्वारा पेश वार्षिक बजट की सार्वजनिक आलोचना के कुछ सप्ताह बाद उन्होंने इसे माओवादी बजट कहा था। ओली से मुलाकात के दौरान देउबा के सांसद, उनकी सांसद पत्नी आरजू राणा भी मौजूद रही। इस बैठक के दौरान क्या बात हुई इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई। हालांकि ओली ने कहा कि देश को मौजूदा हालात में नहीं चलाया जा सकता है। इंडियन एक्सप्रेस ने नेपाली कांग्रेस के एक बड़े नेता के हवाले से बताया कि दोनों नेताओं ने कई तरह की बात करी, कैसे हम लोगों को ठीक करना है। अब ये सारी चीजें तो कहने की बात है, पर कहा जा रहा है कि अंदर खाने चल रहा है कि अब आगे क्या करना है, क्या सत्ता में बने रहना है, सत्ता तोड़ना है, जोड़ना है, क्या करना है। खैर, अब ये चीजें दिखाती है, कभी-कभी ऐसा लगेगा जैसे कि लोकतंत्र अच्छा है तो लोकतंत्र बुरा भी है। लोकतंत्र में कुछ नियम तो होने चाहिए। वहीं दूसरी तरफ भारत और तालिबान के बीच संबंध लगातार मजबूत हो रहे हैं और इसका उल्टा असर तालिबान और Pakistan के संबंध पर दिख रहा है। इसका सबूत आज ही कतर की राजधानी दोहा में दिखा, जब तालिबान के प्रवक्ता जबीउल्लाह मुजाहिद ने भारत की तारीफ की। उन्होंने अफगानिस्तान पर आयोजित संयुक्त राष्ट्र की बैठक में भारत के समर्थन को लेकर धन्यवाद दिया। ये घटना बताती है कि कैसे पर्दे के पीछे बहुत कुछ चल रहा है। भारत 2000 2021 के बाद से तालिबान के साथ जुड़ने को लेकर काफी सतर्क रहा है। भारत ने तालिबान के साथ सिर्फ उतनी ही दोस्ती की है जो रणनीतिक रूप से उचित हो। यही कारण है कि आज अफगानिस्तान में भारत का प्रभाव Pakistan से ज्यादा है। जब अगस्त 2021 में तालिबान ने काबुल पर कब्जा किया तो सभी लोगों को लगा कि इसका सबसे बड़ा नुकसान भारत को होगा। Pakistan के राजनेता और कई एक्सपर्ट तो खुशी से नाचने लगे, लेकिन ये सोचकर वो खुशी से नाच रहे थे कि भारत का करोड़ों डॉलर का निवेश डूब जाएगा। हालांकि भारत ने इसे एक चैलेंज के रूप में लिया, तालिबान के साथ एक लिमिटेड कांटेक्ट बनाकर रखा। भारत ने शुरू में काबुल में अपने दूतावास बंद कर दिए थे। हालांकि उपस्थिति बनाए रखने के महत्व को पहचानते हुए भारत ने अपना दूतावास फिर से खोल दिया और काबुल में एक टेक्निकल टीम तैनात कर दी। इसके बाद भारत ने अफगानिस्तान की स्थिति को देखते हुए मानवीय सहायता प्रदान की। इसके तहत अफगानिस्तान को गेहूं और दवाइयों समेत कई जरूरी सामान भेजे गए। हालांकि इस काम में Pakistan ने अपनी तरफ से खूब अड़चन पैदा करने की कोशिश की, लेकिन कामयाब नहीं हो सके। 2023-24 में भारत ने Afghan सहायता के लिए लगभग 24 मिलियन अमेरिकी डॉलर आवंटित किए, जो Afghan लोगों का समर्थन करने के लिए उसकी प्रतिबद्धता को दिखलाता है। भारत अफगानिस्तान के क्षेत्रीय सहयोगी के रूप में सामने आया और कई तरह से मदद की। काबुल में तालिबान द्वारा आयोजित क्षेत्रीय सम्मेलन में भाग लेते हुए भारत ने क्षेत्रीय स्थिरता और विकास को बढ़ावा देने में अपनी भूमिका पर जोर दिया। ये जुड़ाव क्षेत्र में भारत की सक्रिय कूटनीति को उजागर करता है। ऐतिहासिक रूप से भारत ने अफगानिस्तान के विकास में तीन बिलियन डॉलर से अधिक का निवेश किया है, जिसमें बहुत सारी परियोजनाएं हैं। हालांकि भारत की सॉफ्ट पावर कूटनीति काम आ रही है और ये देखने को मिल रहा है कि क्रिकेट से लेकर कूटनीति और राजनीति तक दोनों ही देशों में थोड़ा संपर्क तो बढ़ा है, लेकिन भारत इस संपर्क को थोड़ा सतर्क अंदाज में ही रख रहा है। वैसे तालिबान की तरफ से भारत का तारीफ करना तो बनता है, पुराना इतिहास रहा है। अफगानिस्तान के लोगों के लिए भारत के मन में क्या रहा है वो दिखा भी है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत के दोनों पड़ोसियों के लिए ये बड़ा झटका है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।